सर्वोच्च न्यायालय द्वारा आयोजित विशेष लोक अदालत आज संपन्न हो गई है। यह लोक अदालत नई दिल्ली में 29 जुलाई से 3 अगस्त तक आयोजित की गई थी। इसका उद्देश्य नागरिकों को यथासंभव सरल और त्वरित न्याय प्रदान करना है। सर्वोच्च न्यायालय ने अपनी पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में यह पहल की है। लोक अदालतें सुलभ और कुशल न्याय प्रदान करती हैं, जो त्वरित और किफ़ायती भी होती हैं। आज लोक अदालत के अंतिम दिन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कानून और न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने कहा कि इस लोक अदालत में एक हजार से अधिक मामलों का निपटान किया गया। उन्होंने कहा कि लोक अदालत में दीवानी, भू अधिग्रहण और वैवाहिक मामलों का समाधान किया गया है। श्री मेघवाल ने कहा कि मध्यस्थता के माध्यम से समाधान करना भारतीय संस्कृति की परंपरा है। इस अवसर पर मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि लोक अदालत का उद्देश्य नागरिकों के लिए न्याय प्रक्रिया को सुगम बनाना है।